सच्रिय काल जी दा खालस टीवी देखनवाले देश दुनियां दे साड़े सारे दर्शकांदा बहुत-बहुत स्वागत है पंजाब दियां वडियां खबरां देश खास बुलेटन दे नाल मेहर शरन कौर आज 15 अप्रेल देन 112 नानकशाही सम्मत 506 पंजा दे मताबिक अज 13 वसाख हो गया खबरां देश खास बुलेटन दे विचे थोन सारियां वडियां ताजा ते एहम खबरां दास दनेया सब्तो पहला मौसम दी ताजा जानकारी कल पई मी तो बाद आजवी मौसम बेपागने पंजाब दे विचे हलका मी या ते 45 किलोमेटर प्रतीकांटे दी रफ्तार नाल हवावा चलन दी पविखवानी कीती है जद के कल परस्तों ते चोथे यानके 16 स्तारा ते ठारा अप्रैल नो मौसम साफ रहन दी संभावना है ते कल पई बे मौसम मी ते तेज हवामा ने किसाना दे सास्च शुक्न पादते ने मी करके किसाना नो त्यार खड़ी हाड़ी दी फसल परभावित हों दा जाहिर तोर ते डर्स तार है ते मंडियां दे वेचे जड़ी काणक दी फसल पई है, वो भी काफी हाद तक गिल्ली हो गई है, पेज गई है, ज्यादातर थामाते था काणक दी वाड़ी शुरू हो चुकी है, पर कई थामाते हाले भी पच्छड के है, इस वक्त पंजाब दे उन्नी जिल्यां दिया मंडि चुकी ते परबंदा दी पोल भी खुली है, क्योंके ज्यादा तर थामाते मंडियां विच लोड़ी इन्दियां तरपाला ना होन करके शेड़ा तो बाहर पई फसल मी दी लपेट वेच आई है, काल पंजाब दी पटे आला शहर दे विच सब्तो बाद पांज शारिया चा दे वेच हलकी केंडमन होई है, चंडिगाड दे विच भी मौसम बेपाग ने अज हलका मीत तेज हमामा चलन दी पविखवानी कीती है, पूरे पंजाब सने चंडिगाड अते हर्याना दे विच पई हलकी मीने मौसम दे विच जरूर ठंडक लिया दती है, पामे गर्मी हाल बहुत जादा नहीं होई, पार जिन्निक होई है, ओस दे विच एस मीने लोकानू गर्मी तो रहा दती है, खबरां दे विस्थार दे विच सब्तो पहला एतवार्दियां चोन सरगर्मियां दा जिकर करांगे, कॉंगरस ने पंजाब दे विच पहले छे उमीद वारां दी पहली सूची जारी कर दती है, पी एम मोधी देवल्लों बीजेपी दा चोन मैनिफेस्टो जारी कर दता गया है, ते आमादभी पार्टी ने काला काली दालनू चट का दता है, जलंदर तों टीन्नू नू खेच के आमादभी पार्टी च लेगे ने, सिमरन जीत सिंग मान न पहली सूची जारी कर दती है, एक दो नाम हैरान करन वाले ने, दो दिन पहला स्क्रीनिंग कमेटी ने पहली सूची नू अंतिम शोहा देनतु बाद कमेटी नू नावा संबंधी सिफारिश पेश देती सी, अमरित सर्तों गुरजीत सिंग आजला ते मुड पार्टी ने प जद के मौजूद दा विदायक सुखपाल सिंग खेरा नू पंजाब दी सब तो होट सीट संगरूर ते चोण मैदान देविच पार्टी ने उतारया है, बठिंडा तो जीत मिंदर सिंग सिद्धू दा नाम आया है, जिसने सब नू हरान कार देता, पटेयाला देविच टक साली कॉंग्रसी लीडरां ते वरकरां दी नराजगी नू दर किनार करके कॉंग्रस ने डॉक्टर तरमवीर गांधी नू ही चोण मैदान विच उतारया है, ते बठिंडा सीर्तो पंजाब कॉंग्रस देपरदान अमरिंदर सिंग राजा वडेंग नू पार्टी ने चटक का दिता है, क्योंकि बठिंडा हलके तो उनना दी पतनी अमर्ता वडेंग दावेदारी जता रही सी, जीत मिंदर सिंग सिद्धू ओल लीडर ने जड़ी सियास दी शुरुआत वेची तलवंडी साबोतु चोण हार गे सान, 2002 दे विच अजाद उमीदवारव जो जित गे स काउंग्रस दी टिकेट ते उनना ने 2007 दे विच चोन जिती सी, 14 दी विच वो अकाली दाल विच चले गए सान आते 14 विच अकाली दाल वललों वी चोन जिती, पिशले साल 13 एक्तूबर नू उनना ने फेर अकाली दाल नू अलविदा कै दता, ते होन एक दम काउंग्रेस प पर दान वडिंग दियां गिनतियां मिनतियां जरूर विगार दितियां ने। अमरी सर तो आज लगातार तीसरी वरी लोगसभा चोन लड़नगे। तो इलावा यूपी दी एकते दिल्ली दियां तिन सीटां दावी एलान कीता है। शिरोमणी अकाली दालनु काल जिलंदर दिविच आमादमी पार्टी ने ओदो वड़ा चट का दता जदो अकाली लीडर जड़े दो वरी देविदा आयकवी रहे हन पवन कुमार टीनू. उनना दिनाल पीएसी कमेडी दे मेंबर गुट्चरन सिंग चन्नी ए दो में लीडर आमादभी पार्टी विच शामिल होगे पंजाब दे मुखमंतरी पगवंतमान ने खुद इना दा पार्टी वेच स्वागत कीता। इस पश्ट संकेत दन्दा है के जलंदर तो आमादभी पार्टी दे वल्लों सुशील कुमार रिंकु तो बाद होण पवन कुमार टीनू ही उमीदवार होगे। क्योंके पार्टी दे वल्लों पवन कुमार टीनू नू ही जलंदर तो उमीदवार बनाय जान दा फैसला फाइनल कर ले गया सी। जलंदर तो उमीदवार दा नाम एलान ने जाननू लेके आमादमी पार्टी दी वड़ी समस्याता दूर हो गई है क्योंके सुशील कुमार रिंकु पार्टी नू छड के बीजेपी दे विच्च ओधो शामिल हो गे सान जो पार्टी ने नाम भी अनौंस कार दता सी। सो एथे उमीदवार खड़े करन दा मसलाता हाल हो गया पार श्रोमनी ये कालिदाल की करू कीनू लेकियाओ एहुडा कालिदाल दी अगली सूची विचपता लग साकता है। जलंदर लोकसवा हलकी तों चोन लड़ी पर चौधरी संतोक सिंग तो 17,000 वोटा नाढ हार गे सान ते होन तीसरी वरी अपनी किस्मत अजमाउन गे। पार्टी यानके बीजेपी नू मुड़तो फत्वा देन, बीजेपी नू जिता देन, पार्टी दे चोन मनोर्थ पत्तर नू पीएम मोधी ने संकल्प पत्तर दा नाम दता, अते एस संकल्प पत्तर नू फिर गरंटी दस्ता वेज करार दता. बिजेपी ने काल 10 सालां दी आपनी पार्टी दिया प्राप्तियां वी गणवान्यां ते दावा किता क्योंना दी पार्टी ने लोकानार किता हरे एक वादा पूरा किता है पाजबा ने भी कॉंग्रस दी तर्ज दे लोकानू पांच गरंटियां देतियां अते ननू पूरा करंदा फेर वादा किता मोदी ने स्मॉके वाखवाख वरगां दे खेतरां दे लोकानू मंच दे बलाया दे संकल्प पतर दी पहली कापी औना सॉंपी देशवासियां दे नाल जड़े पांच वादे पीम ने कीते ने दोजार उनती तक लोडवांद लोकान देली मुफ्त राशन स्कीम एंड़ेडी ओस नू जारी रख्या जाओगा आजुश्मान योजना तेहत सत्तर सालतो वाद उमर दे बजुर्गानू पांच लखर पईये तक दे मुफ्त लाश्दा वादा किते हैं मुद्रा योजना तेहत लोन दी सीमा वी लखर पईये होवेगी गरीबानू तिन क्रोड का आर्धते जाणगे एक राश्ट्रीक चोन तेक सांजी वोटर सुची पर नाली शुरू कीती जावेगी फसलाली कट्टुकट समर्थन मोलनू वदा ओन तेपा आरत नू दुनिया दी तीजी सबतो वड़ी आर्थ ववस्ता बना ओन दा वी पी एम मोदी ने लोका नालवादा किता उना क्या के संकल्प पत्तर विक्सित पार दे चार मजबूत थम्मा युवा शक्ती नारी शक्ती गरीब ते किसाना नू मजबूत करेगा यानि के बीजेपी दे एस संकल्प पत्तर दे वेच लोका नू कई मुफत सहूलता दे दा वादा किता गया अब हम करोडों परिवारों का बिजली बिल जीरो करने और बिजली से कमाई के अवसर पैदा करने की जिसा में आकाम करेंगे दूसरे पासे मुखवरोधी पार्टी कांग्रस ने बीजेपी देस चोन मैनिफेस्टों नो जुमला पत्तर करार देता है जिड़ा सिर्फ ते सिर्फ शब्द जाल नाल ही पर या होया कांग्रस परदान मलिकारजन खडगे ने के हाँ के परदान मंत्री नरींदर मुदी दी गरंटी जुमला दी वरंटी है क्योंकि अपने पुराने वादयानों पोगाण दे विच ना काम रही ने पार्टी ने दोश लाया के मोदी नौकरियां किसाना दी आमदन दुग्णी करनते महंगाई दे टक करें ने लेके अपने पुराने वादयाते तक खरेनी उत्रे होन 27 तक दियां गलना करके पाला बदल रही ने उनना क्या के पार आज बाद एस मैनिफेस्ट नूं माफी नामिना ना दता जाना चाहिदा सी क्योंकि उननाने पिशले 10 सालां दे वेचर खास तौरते कि सानना नौजवानना अते लोडवंद लोकां दे नाल कीते वाद ए पूरे नहीं कीते खाने पीने के और सभी चीज़े आकास को पहुँचे हैं उसकी उनको फिकर नहीं है इंफलेशन की अनेम्प्लामेंट की और जो उन्होंने पहले पिक्चर बताया वो क्या बोलते ट्रेलर बोलते थे वो तो उस ट्रेलर में ना डिजल की कमी दिखा रही ना पेट्रोल का दिख रहा है ना और किसी ग्यास का कुछ भी नहीं है क्या है और इसने आके इतना बढ़ा दिया कि किसी सरकार में छोटे से ठेनिवर में सेक्डों रुपे नहीं बढ़े और ये आदमी जो दस साल में गरीबों के लिए कुछ नहीं कर सका ये सर्पुदार नहीं आपके पास पाजबा दे संकल्प पतर ते आमादभी पार्टी नेवी प्रेस कॉन्फरेंस किती दिली दी कैबनेट मंतरी आतशी नेवी एस संकल्प पतर नू जुमला पतर दासने किहा कि पाजबा दे जुमला पतर दी पूरी काली किताब उना वादया नू लेके सामने आये जो सरकार ने पिछले दास सालन्द विच पूरे ही नहीं की ते आच्छी ने महंगा इसमें थोर कई मुद्या तेवी बीजे पिनु के रिया 2014 से 2014 तक भारत में 70% महंगाई बढ़ी है यह पूरे दुनिया के देशों में तर्की के बाद दूसरे नंबर पर है भारत नौकरियों में उपर नहीं है भारत आथिक विकास में आगे नहीं है भारत जीडीपी में उपर नहीं है लेकिन दुनिया के आंकडों में इंटरनेशनल आंकडों में महंगाई में दुनिया में नंबर दो पर मोदी जी ने भारत को पहुँचा लिए उदस संग्रूर दे विच जदो तो श्रोमनी एकाली दाल ने पहली सुची दा एलान कीता है ते टी इंटसा परवार नूँ कनारे ति करके एकबाल सिंग चूंदा ते पर उसाज ताया ता टी इंटसा परवारे थे ठगया ठगया महसूस कर रहे हैं टी इंटसा दे नेडल ल रहेने के की हूंटी इंटसा परवार किसी हूर पार्टी दा पल्ला फड़ेगा इस वालनू लैके टी इंटसा परवार खुद भी सियासी मन्थन विच कहन दे जुटेया होया सूतरा तो पता लगया के सीनर काली लेडर टी इंटसा नविया परस्थितिया दे विच पा हुई है काली विच लिया फैसला कि ते पुठा ना पैजा वे इस करके परवार मन्थन दे विच लग गया हुए है ते जे जिहा कुछ भी हुंदा है ता श्रोमनी ये काली दाल दी एक ता ते मुर्तों खत्रे दे बदल मंडराओं लगन गे क्योंगे टी इंसाने एवी ब्या लेंड ली दबा पाया पर टी इंसाने अपने समर्थकानू हाल दी कड़ी शांत रहन ले ही क्या है ती इंसाने भी कहा के पार्टी प्रदान सुखबीर बादल ने उना नूपर रोसा दिता सी के लोग समा चोड़ा दे विच संगरूर तो परमिंदर ती इंसानू उमीदव खर ऐलान दता गया है उद्र बठिंडे वी चर्चा चलन लगी है कि बीबी हर सिमर्थ कौर बादल किसे होर हलके तो चौन लड़ साकते ने हालां के हलाता दे मुतावे के जही संबबावरा नहीं जाब दी क्योंके बीबी हर सिमर्थ कौर बादल ता पिछले कई मीन तो दूसरे पास से सिमरन जीत सिंग मान ने कल प्रेस कॉंफरेंस करके नौजवान लखा सिदाणा नू बठिंडा तो चोण मैदान दिवेच उतार दिता है। के दिवेच चाड़पवी होई पिंडटो डिके दिवेच किसान बीजेपी उमीदवार हांस दा विरोध करन पाउंची ता पुलिस ने तू के गड़ियां दिवेच सुटले आते थाना अजीतवाल दिवेच बांध कार देता ये थे हांस राज हांस दे और तो पहला किसाना हांस राज हांस ने क्या के किसान हिंसक ना होन अपनी गाल जरूर करन उना दे विरोध दा मैं खेड़े मत स्वागत कर दा हां बठिंडा दे पो चो मंडी तो भी खबर सामने आई है जिते किसाना ने बीजेपी दे लीडर गुर्पित सिंग मलुका ते सरूप सिंगला दा विरोध कीता हालांके एक तो चोंता नी लड़ रहे पर बीजेपी दे लीडर होन करके एना दा विरोध होया एसे दरा पटे आला तो बीजेपी दी उमीदवार महराणी परनीत कौर दावी किसाना ने विरोध कीता कल महराणी परनीत कौर समाना दे विच पर चार कर रहे सन जिमें ही किसाना ने तिखा विरोध शुरू कीता ता पुलिस ने प्रदश्नकारी किसाना नूं हिरास्त वेच लेलया ते गिर्फतारी दे विरोध विच सुन्जुकत किसान मोर्चे दिये गवाईच किसाना ने फिर हाईवे ते तरना दता इस तो पहला महाराणी प्रनीत कौर्दा पात्तना बनूर्स में थोर कई थामाते वी विरोध होया सी लाल जीत पुलर माफी मंग चुके ने पर इस ते बावजुद तालिवाल चोण मैदान देवेच ने लगातार पर चार कर रही ने ते काल स्थेती ओस वेड़े ओखी बन गई जदों आमादबी पार्टी देही विदायक कुमर विजे परतापने आमादबी पार्टी देही उमीदवार कुलदीव सिंग तालिवाल दी मजूदगी विचे पार्टी दी चंगी चार्चम कीते अर्विन केज जीवाल पगव अंतमान ते रागव चड़ा नू रगड़े लाए लोक टेरे विच खड़ा कार्दयां तिखे शब्दी हम ले कीते कौवर ने क्या के पिछले दो सालां दे समय दोरान केज जीवाल रागव चड़ा ते पगव अंतमान ने जो कीता उस तो लोक बे हद नराज ने क्योंकि सुबा सरकार ने पंजाव दे कई एहम पाख दे मुद्याते समझा अता कारला है जिस विच नशियां ते बेयाद भी मुद्धा एहम है उदर अमरे सर दे विचे श्रोमनी गुरुदारा प्रबंद कमेटी दी एक मेंबर बीबी किरन जोत कौर जो कि श्रोमनी काली दाल दी लीडर भी है उनना ने अपनी ही पार्टी दे उमीदवार ते जही टिपनी कीते जोड़ी चर्चा दा विश्या बढ विच नहीं है के दे में सिखेतियास दे नजरी है तो देख रही है सौ साला दे विच निरोल पंथक पार्टी दा पिछले कुछ समय दे लीडरा नी की हश्र किता ए अपा सारे जान दे हा दरसल बीजेपी ने थे तरणजीत सिंग संदू नूमेदान दे विच उतारया जद मुजारी कीते गे पंजाब दे जलंदर जिले दे विच आमादमी पार्टी ने वड़ा रोस मुजारा कीता अते अर्विंद केजरीवाल दी गिरिफतारी दे खिलाफ बीजेपी दी मोदी सरकार नू के रिया शिरोमनी गुरद्वारा परबंद कमेटी ने शिरी गुरु ग गेंती ते होर जानकारियानों सूची बद कीता जा सके एस तो इलावा गुरुद्वारा साहिबान दे विच परकाश कीते जा रहे ते संगता पास मौजूद पावन सरूपानोवी एस विदी नाल जोडन दे यतन कीते जानगे S.G.P.C. दी अंत्रिंग कमेटी दी मिटिंग कल गुरुद्वारा शिरी बॉली साहिब अमली सर्विखे S.G.P.C. परदान एडवोकेट हरजंदर सिंग तामी दी परदान गी हे ठोई जिस विच कई होर एहम फैसले वी लाए गे दरसल कुछ साल पहला शिरीगूर ग्रांट साहिब जी दे पावन तिनसो तो वद सरूपां दा कोई भी रिकार्ड ना मिलन तो बाद ए मामला वड़े विवाद दा कारण बढ़या सी ते होन S.G.P.C. ने पावन सुरूपां ते क्यू आर कोड लौन दा फैसला लही लिया S.G.P.C. पर दाने होर फैसलियां दी जानकारी देद्यां दस्या किश्रोमनी कमेटी ते स्नार सुमंधित अदारें दी मुलाजमा नो पूरी सर्विस तोरान दो साल तक दी ही विदेश चुटी दिती जावेगी I.S.I.P.S.P.C.S. वर्गियां मुकाबला प्रिख्यावां देले सिख नौजवाना नो त्यार करवाण देले चुलाई जारही निश्चय अकेडमी देले एक वड़ी इमार्त वी बनाई जावेगी जड़ी के चंडिगर्दे सेक्टर चुताली स्थेत गुर्दोरा बाग शीही दावेखे तियार कीती जावेगी जिसलिए मुडले तौरते साड़े 6 क्रोडी परवान गी दित्ती जा चुकी है इस मौके SGBC पर आने सिख कौमनू एवी सुनेहां का लियाके एक आलतक्त साइब देशां दे मुताबिक सिख पाई उचारे ने अपने का राधे विसाखी मौके जड़े केसरी निशान चुला एने ओ पूरा अप्रैल मही ना चुला की रखे जान श्रोमनी गुर्द्वारा प्रबंद कमेटी देवल नोशीरी गुरु ग्रांद साहिब जी दे 10 पावन सुरूप कल वागा सरहाद राही पाकिस्तान वी पेज़े गे जड़े के पाकिस्तान दे वाखवा के तहासे गुरुता मांदे वेच परकाश कीते जान गे पावन सुरूपानू लेंद ले पाकिस्तान से गुर्द्वारा प्रबंद कमेटी देपरदा आन अते लेंदे पंजाव दे कैबनेट मंतरी रमेसिंग अरोडा समेत सिक संक्तावड़ी गेनती वीच वागा सरहाद पाउंचियां सरहाते अरदास करंतुबाद नगर केतंदी रूपेच पावन सुरूपानू विशेश पालकी साहिब वाली गड़ी देविच रखवाके गुर्द्वरा शिरी करतारपुट साहिब नारोवाल पाकिस्तान लिजाया गया तक्छरी दंदमा साहिब तलवंडी साबो विखे खाल से दे सर्जना दे हाडेनू लेके हुरही समागम काल चोथे दिन समापत होगे चोथे ते आखरी दिन निहांग सिंगा देवलनों रवायती महला कड़्या गया एस तो पहला गत का मुकाबले वी करवाएगे शिरोमनी गुर्द्वारा परबंदक कमेटी दे सहयोग दे नार पांच प्यारंदी अगवाई दे वेच तक्छरी दंदमा साहिब तो महला से जाया गया जिड़ा स्थानक बस अड़े कोल खुले मैदान दे वेच समा पत होया जिते कोर्सवार ने हांग सिंगा ने कोर्सवारी किला पुटना ते गत के दे करताब दिखाए फिर बाबा बलवीर सिंग ने जेतों इनाम तक्सीम किते तिस मुचे सिख कौम नुखाल सा साजना देवस दी वदाई देती तक्चिरी दमदमा साहिब दे जथेदार गयानी हार पृत सिंगने वी सिख संगत नुखाल से दे सेजना दे हाड़े दिया एक वार फेर वदाईया देतीया योद दे नाल वड़ी खबर होन थवानू दास्तन देहां इसराईल दे वल्लों कीती हमलें दी शुरुआतो बाद इरान होन गुस्से दे विच है पिशले दिनी इरान ने इसराईल दा जुहास कब दे विच लेले आसी जिस विच स्तारा पार्ती वी स्वार ने ते कल इरान ने इसराइल उते तिन सो ड्रोना ते मिजाइलना दिनाल वड़ा हमला कर देता अचानक कीते हमले देवेचर सेंकडे ड्रोन बालेस्टिक मिजाइलना ते क्रूस मिजाइलना दागियां गया जिना विचों ने निवे फीस्ती नू हवा दे विच ही इसराइल दे वल्लो नश्ट कर दता गया इसराइल ने दावा किता है कि अमरीका बरतानिया ते होर मुलकां दे नाल मिलके उसने हमले नू नाकाम बनाया है इस वड़े हमले तो बाद वड़ी कारवाई तो बाद पच्छमी एशिया दे विच तना वदन दा ख़द्शा बन गया वामे इसराइल ने नड़े निवे फीस्ती हमलावर हथ्यारा नू नाकाम बना दता पर इरान ने इसराइल नू चितावनी दती सी के जे उसने हमले दा जवाब ने दी हिमाकत कीती ता होर वड़ा हमला कीता जाओगा जे कंदे वाशिंग्टन ने इरान खिलाफ इसराइली फौज दी किसे वी कारवाई नू हमाय दती ता अमरीकी अड़्या नू वी निशानना बनाया जावेगा इरान दे राश्पते इबराहिम राइसी ने रेवलिशनरी गार्ड दे हमले दी शिलाका कर दया किहा कि उसने यहूदी हकूमत नो सबक सिखाया है इरानी फौज दे चीफ आफ स्टाफ मेजर जनरल मुहमद बगेरी ने दावा किता कि दो इसराइली फौज जी अड़्या नू होना दी फौज ने सफलता पूर्वक निशानना बनाया हून अपरेशन केंदे खतम हो गया है इरान दा हमले जारी रखन दा कोई एरादा नही कोई हिमाकत कीती ता सी मूँ तोडवा जवाब देवांगे दरसल पहली अपरेल दोजार चौवी ने इसराइल वलों किते हवाई हमले विच एरानी सफारत खाने दे वेचोना दे एक चोटी दे कमांडर सने सत रेवलुशनरी गार्ड जानी के उनना दी फौज दे सत गार् इरान ने बदला लेंदी सौखा दे सी इरान दियां चितावनियां दे बावजूद अमरीका वरगे मुलका दी हमायत हासल करी बैठा इसराइल अक्खा दिखा रहे हैं इसराइल दे परदान मंतरी बेंजामिन नितन्याहूने के है क्यों किसे वी तरा दी हमले नालन जिठन दे लें तियार ने इसराइल इरान दे बचाले तना वदन ते पारत ने चिंता जिताई है ते दोवे मुलका नू तना तुरंत कटॉंडी अपील कीती है इस तरम्यान इसराइल दे विच पारती मिशन ने अपनी नागरिकां दे ली नवे सिरेतो एडवाईजरी वी जारी क इस विच कहा गया है कि पारती लोक्षांत रेंड सुरख्या ने जमांदी पालना करन सुफारत खाना हलातना ते नेड़े न नजर रख रहा है उनना ने उथे रह रहे है पारती यानू एवी पर उससा दवाया है कि पारती विदेश मंत्रा लाल लगा तार इसराइली यद बात वी कीती अते इसराइल नाल समंदित समुंदरी बेड़े विच स्वार स्तारा पारती मलाहां दी फौरी रहाई दी मंग वी कीती इस तना दरम्यान हवाई उडाना वी प्रभावेत हो रहे याने एर इंडिया ने पारत तों तल अवीव दे लेई हवाई उडाना नू ह हाल दी कड़ी आरजी तौरती रोक देता है टाटा ग्रुप दी मालकी वाले एरलाइन्स ने करी पांच मीन या दे वकफे तो बात तैन मार्ज तो ही तल अवीव दे लेई सिवामा शुरू कीतियां सी जोडियां हुन रोक देतियां गयाने बरतानिय दे परदान मंतरी टेरिस तावी बियान आया है उन्हाने किया कि दुनिया एक होर जंग बरदाश्त नहीं कर सकती सिन्जुक्तराश्ते मुखी ने सारियां ते रहनों अपील कीती है कि पच्छमी एशिया विच कई मोर्चियां ते वड़े फौजी तकरानों पढ़ कौन वाली किसे वी कारव तो बचन दिली वाद तो वाद संजम वर्तन सुएना हलाता नों देख दया होया एही ख़चाच ताया जा रहे है कि दुनिया एक होर वड़ी जंग बरद रही है इस तो पहला इसराइल ते गाजा अते यूकरेन अते रूस तर्मियान लंबे समित लड़ाई चाल ही रही है पाकिस्तान दी जेल दिविच पार्ती नागरिक सरवजीत सिंग कांड दिविच शामिल आमिर सरफरास तामबा दा कल अनपशाते बंदूगतार याने लहूर दिविच गोलियां मार के खातमा कार देता उदैश्ती जते बंदी लश्करे तोईबा दिबानी हाफिज सैये द दोका ने दावा किता है कि उसनों पिछले कुछ तेना तो जाननों मारंदियां तमकियां भी मिल रही हैं सान। जिस्तो बाद कि किनना वड़ा मुद्दा एहे दोमे मुलकां दे विचाले बणया सी ये शायद थोनसार यानों यादी होवीगा। सल्मान खान नों हर संबब मदद देंदा पर उसावी देता है। इस दरम्यान लॉरंस बिश्नोई गिरो ने एस हमले दी जिम्मेदारी लाई लाई है। लॉरंस बिश्नोई दे अमरीका रेंदे प्रा अनमोल बिश्नोई ने गोडी बारे दे इसकत नानों सल्मान खान देली पहली ते आखरी चितावनी दस्या है। अनमोल ने कहा के अगली बारी गोडी कंदा या खाली करांते नहीं चलेगी। इस दो लेके विश्नोई ग्रूप ने फेस्बुक ते पोस्ट पाई है। ते लोकां दे खिलाफ होन सकती किती जाओगी। 15 अपरेल सौंबार तों जे कोई पाणी दी बरबादी कारदा दिखाए देता ता पांज हजार दा जुर्माना लाया जाओगा। ते उस दा पाणी दा कनेक्शन भी काट देता जाओगा। निजबानों तोडन ले निगम दे वलनों कोई वक्रा नोटिस नहीं पे जाजाओगा ते एक आरवाई ती जून तक जारी रहेगी। जुर्माना पाणी दे बेल वेच जुड़के आओगा।